नमस्कार, ओम शांति ते नाले सत श्री अकाल। आज हम बातें हमारे काम की में आपका स्वागत करते हैं। मित्रों, मैंने आपसे कई बार कहा कि बातें हमारे काम की, कौन सी बातें, कैसी बातें, किस तरह की बातें। हमारे इस कार्यक्रम में अनुभवी व्यक्ति पधारते हैं और आपको आगे चलने का रास्ता बताते हैं। आज फिर हमारे इस कार्यक्रम में पधारे हैं ब्रह्मा कुमार नथमल भाई जी, जो उड़ीसा से हैं। उनका परिचय मैंने आपको कुछ दे दिया है और कुछ अभी बाकी है। आइए उनका इस कार्यक्रम में स्वागत करते हैं और उनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं कि हमें अपना सफ़र कैसे सफल बनाना चाहिए और कैसे हम परिस्थितियों से दूर जाएं, कैसे हम अपनी परेशानियों को अपने जीवन में हल कर सकें। स्वागत करते हैं नथमल भाई जी का। भाई साहब, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
ओम शांति।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी भाई साहब, आपने पिछली कुछ कड़ियों में हमसे बातें की और आपके बारे में हमने जाना कि आपने कैसे कैसे अपना जीवन इस रास्ते में लेके आए और क्या क्या मुसीबतों का आपको सामना भी करना पड़ा। तो आपने मुझे, मैं आपसे अभी एक प्रश्न ऐसा पूछना चाह रही थी कि उड़ीसा में जब आप पहली बार गए और आपने वहाँ पर एक सेंटर देखा, उस सेंटर में गए, ज्ञान लिया। अब देखा जाए तो बहुत सारे वहाँ पर सेंटर है, गीता पाठशालाएं हैं। कैसे कैसे आपने ये ज्ञान का प्रचार किया, आध्यात्मिक रहस्यों को लोगों के सामने आप लेके आए, थोड़ा सा हमें और मेरे दर्शकों को विस्तार से थोड़ा सा बताइए।
1973 की वो बात मुझे अभी तक भी याद आती है, जब वहाँ पर brahmakumaris का ईश्वरीय सेवा केंद्र खुला ही था।
जी।
और सौभाग्यवश जहाँ सेंटर खुला था उसी के ही करीब 500 मीटर दूर पर मैं रहता था। और वहाँ पर हमारे एक मित्र थे, उनके माध्यम से इस विद्यालय का परिचय मिला और मैं वहाँ पहुँचा।
जी।
तो उस समय तो लोगों को brahmakumaris का नज़दीक आना और brahmakumaris का ईश्वरीय ज्ञान सुनना
जी।
इतना रुचि नहीं रखते थे, क्योंकि लोगों के मन में बहुत सारी भ्रम धारणाएं थी।
हम्म।
लेकिन वहाँ जो विस्तार हुआ उसमें हमने देखा कि दो तीन बातें बहुत अहम रही।
जी।
एक बात तो ये अहम रही कि वहाँ पर मीडिया हमें पूरा सपोर्ट करता रहा
हम्म।
वहाँ का जो सेवा केंद्र खुला, उसमें उड़ीसा का आज भी वो अखबार जो है वो नंबर वन है, जिसको नाम समाज कहते हैं।
जी। जी।
और उस समय तो वो एक ही अखबार था और दो छोटे छोटे अखबार थे।
हम्म।
आज भी नंबर वन वो बना हुआ है। उसके जो एडिटर थे,
जी।
उन्होंने खास brahmakumaris का वहाँ पर ब्रांच खोलने के लिए निमंत्रण दिया था।
अच्छा।
तो इस वजह से एक छोटा कार्यक्रम भी होता था तो वो अपने अखबार में इसका पूरा डिटेल जो है वो छापते थे। कोई बड़ा कार्यक्रम होता है तो सभी छापते हैं, लेकिन एक छोटा भी अखबार, छोटा भी कार्यक्रम हो लेकिन और उस अखबार में निकलना तो एक पृष्ठभूमि जैसे कि पब्लिक के अंदर बनती गई कि brahmakumaris एक अच्छी संस्था है, क्योंकि वहाँ के जो मुख्य अखबार वो इनका हर कार्य छापता है।
हम्म। जी। अच्छा।
एक भूमिका ये रही।
जी।
दूसरी भूमिका ये रही कि वहाँ के जो पब्लिक है वो बहुत ही भावना वाली जनता है।
अच्छा। जी।
तो भावना प्रधान देश होने के कारण, और वो जगन्नाथ जी की भूमि कहा जाता है, जगन्नाथ जी का वहाँ पर बहुत बड़ा मंदिर है, जगन्नाथ संस्कृति है, जो पूरे वर्ल्ड के अंदर एक ही ऐसा मंदिर है जहाँ पर कि बहन और भाई की पूजा इकट्ठी होती हो।
अच्छा। अच्छा। जी। अरे वाह!
लक्ष्मी नारायण जो है वो भी स्त्री पुरुष अर्थात स्वामी और पत्नी।
हम्म।
दूसरे जितने भी मंदिर हैं उसमें बहन के साथ में किसी की देवता की पूजा नहीं होती है, लेकिन जगन्नाथ जी के मंदिर में दो भाई हैं, जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा।
जी, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
सुभद्रा उनकी बहन है।
अच्छा।
तो वहाँ पर उस संस्कृति में ये देखा गया कि भावना बहुत है बहनों के प्रति,
हम्म।
और इस विश्वविद्यालय को संचालन करने के लिए बहनें ही आगे रहती हैं, आज भी हैं, शुरू से ही हैं, जब इस विश्वविद्यालय का प्रचार प्रसार शुरू हुआ, क्योंकि यहाँ पर शक्तियों की पूजा।
हम्म। जी।
तीसरी बात यह रही कि वहाँ पर उड़ीसा में और बंगाल में शक्तियों की पूजा होती है।
अच्छा।
तो इन कुछ कारणों से इस विश्वविद्यालय के कार्यक्रम को एक अच्छा लाभ मिला और भावना प्रदान होने के कारण और उस अखबार का हमें पूरा सहयोग मिलने के कारण हमारे कनेक्शन में जो भी वहाँ के वीआईपीज हैं, मिनिस्टर्स हैं, जजेज हैं, आईपीएस हैं, आईएएस हैं, वो brahmakumaris के साथ जुड़ते गए।
हम्म। जी। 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 अच्छा।
और जुड़ने से क्या हुआ कि हमने जहाँ भी एक छोटा कार्यक्रम किया वहाँ भी एक सेंटर खुल गया।
अच्छा।
तो ऐसे उस समय उड़ीसा में तेरह डिस्ट्रिक्ट थे, उसके बाद आज उसमें वहाँ थर्टी डिस्ट्रिक्ट हैं।
हम्म। हम्म।
तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में हमारे सेंटर्स खुलते गए, पब्लिक से हमें पूरा सपोर्ट मिलता गया।
अच्छा।
जबकि वहाँ पर ये ज़रूर है कि जो भोजन व्यवस्था है, वहाँ के लोग वो मछली मांस खाते हैं,
हम्म, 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 हम्म।
शराब पीते हैं। वहाँ ब्राह्मण हैं, वो भी शराब पीते हैं, वो भी मांस मछली खाते हैं। लेकिन जगन्नाथ संस्कृति होने के कारण, मीडिया का पूरा सहयोग मिलने के कारण वो brahmakumaris के साथ जुड़ते गए और जुड़ने के बाद में हमारी उस समय आदरणीय कमलेश दीदी जी और नीलम दीदी जी पधारे थे।
जी। जी।
हमारी निर्मल शांता दीदी जी ने कलकत्ता से उनको भेजा था। तो उन्होंने भी बहुत मेहनत की और जैसे जैसे आश्रम से जो आते गए, जुड़ते गए, उनका जीवन में परिवर्तन आना शुरू हुआ।
हम्म।
तो वो परिवर्तन को देख करके, मीडिया का देख करके और जो हमारे प्रतिष्ठित व्यक्तियों का सहयोग देख करके और वहाँ की पब्लिक पर बहुत गहरी छाप पड़ी।
हम्म।
इसलिए वहाँ पर हमारे सेंटर्स, गीता पाठशालाएँ खोलना और आगे बढ़ाना वो हमें सहज हुआ।
हम्म। तो जैसे देखा जाए कि आ, उम, आपने ये सेवाएं की, ये तो आपने एक मीडिया का थोड़ा सा एक हिंट दिया हमें। वहाँ पे गांव भी हैं, तो गांव में जैसे आपने पिछले कुछ एपिसोड में कहा था कि हमने पद यात्रा भी निकाली थी, तो गांव में भी आपने चल चल के जैसे आ, पर्चे होते हैं या फिर प्रदर्शनी होती है, इस तरह का भी कुछ ज्ञान आ, प्रदर्शित किया था।
तो मैंने वही कहा कि हमने जहाँ जहाँ भी गांव में भी गए, शहरों में भी प्रदर्शनियाँ किया, जहाँ जहाँ भी भाषण का कार्यक्रम हुआ, प्रदर्शनी का कार्यक्रम हुआ, तो वहाँ की आत्माएं इस brahmakumaris से जुड़ती गई और जहाँ पर हमारी बहनें दे सके वहाँ पर सब सेंटर सेंटर खुलते गए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जहाँ बहनें नहीं जा सकी और या हमारे पास बहनें समर्पित बहनें कम थी तो वहाँ पर गीता पाठशालाएँ खुलती गई।
हम्म, हम्म। बोलती गई।
तो इस प्रकार से पब्लिक का वहाँ पर फुल सपोर्ट मिला और आज की तारीख में तो 500 से ज़्यादा सेवा केंद्र, उप सेवा केंद्र हैं और हज़ारों तो गीता पाठशालाएँ हैं और पचास हज़ार से भी ज़्यादा लोग वहाँ पर रेगुलर क्लास करते हैं पूरे स्टेट को अगर देखा जाए।
हम्म। कमाल। कमाल।
और इवन कि आज हमारे झारखंड की जो गवर्नर हैं श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी, वो गवर्नर बनने के पहले भी brahmakumaris से जुड़ी हुई थी।
जी, जी। हम्म।
आज वो राजभवन में राजयोग करती हैं। तो ऐसे बहुत अच्छे लोग जो है brahmakumaris से जुड़ते गए और उसका एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स कहें या पॉजिटिव विचारधारा एक समाज के अंदर बन गई कि brahmakumaris जी एक बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और ये भी रहा दूसरा कि जैसे जैसे कोई भी उड़ीसा में हमने देखा है कि बहुत बार फ्लड आता है
हाँ।
और बहुत बार जो है वो जिसको हम कहते हैं कि सूखा पड़ता है। तो ऐसी परिस्थितियों में भी brahmakumaris ने आगे बढ़ कर के काम किया।
बिल्कुल। तो अ,
तो उसके कारण भी लोगों के मन में, लोगों के विचारों में बहुत अच्छा संदेश गया कि brahmakumaris जो है केवल ज्ञान ही नहीं सुनाते हैं, लेकिन समय पर वो हमारे साथ खड़े हैं।
हम्म।
तो इसके कारण भी लोगों का एक बहुत अच्छा रुझान रहा और आज भी है।
हम्म, तो जैसे आपने कहा कि पहले के लोग मतलब जैसे देखा जाए तो ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग, जो भक्ति मार्ग के लोग थे उन लोगों को बहुत कम ज्ञान मार्ग की बातें समझ में आती है, फिर भी आपने उनको ये परिचय दिया, तो क्या सोच के वो लोग आपसे इंस्पायर हुए कि हाँ ये चीज़ इस ज्ञान में है और जो भक्ति मार्ग में नहीं है? आ, क्या आत्मा परमात्मा या फिर एक चित्र ऐसा आता है शिव और शंकर, क्योंकि कई लोग ये सोच के आते हैं शिव और शंकर में, मतलब आपने क्या चीज़ उनको मेन बात उनको बताई?
हमने मेनली जो फोकस डाला वो योग के ऊपर डाला,
अच्छा।
क्योंकि ये जो ज्ञान है वो तो आप अभी सुनेंगे थोड़ी देर के बाद भूल सकते हैं, लेकिन उनको हमने थोड़ा ज्ञान सुना करके उनको योग का अनुभव कराया।
बिल्कुल। हम्म।
तो जो भी डिग्निटरीज जो आते हैं उनको योग में एक अनुभव हुआ।
अच्छा।
तो उनको योग में जब अनुभव हुआ तो उन्होंने वहाँ पर थोड़ी देर के लिए भी, पाँच मिनट के लिए, सात मिनट के लिए, पंद्रह मिनट के लिए योग में बैठते थे तो उनको एक बहुत शांति का अनुभव होता था।
हम्म।
तो उनसे उनको भले वो रेगुलर क्लास में ना आएंगे, लेकिन योग करने के लिए शाम को आ गए, सुबह आ गए, और वो कहते थे हमें थोड़ा सा योग करने से बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
फिर धीरे धीरे जो है उनको ज्ञान समझ में आता है और फिर वो ज्ञान में चल पड़ते हैं।
हम्म।
तो ऐसे वहाँ पर हमारा जो कार्य है उसमें आत्मा परमात्मा का ज्ञान तो दिया ही जाता है रेगुलर बेसिस पर, लेकिन विशेष फोकस हमने योग के ऊपर डाला।
अच्छा।
तो योग से भी बहुत अच्छा आत्माओं की जो है वो परिवरिश हुई, उनकी बात समझ में आई और उनको अच्छा लगा।
हम्म। तो ये कहा, जैसे आपका देखा हमने 2016 में रात मैंने आप पीछे, पीछे भी बात की थी कि राजस्थान गौरव का अवार्ड मिला था, तो आपको कैसा लगा?
हमारे जो हमें जो परमात्मा से जो प्राप्तियां हो रही हैं, ये तो एक दुनिया की बात है, तो मुझे ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता है।
जी, जी, जी। हम्म।
क्यों? क्योंकि जहाँ पर हमें ईश्वरीय शक्तियों का जो अनुभव होता है, ये स्थूल बातों का, चलो उनके अंदर एक भावना थी, उन्होंने बुलाया राजस्थान में, जयपुर में ये कार्यक्रम हुआ था, तो इसमें ऐसा कोई हमारे को बहुत कुछ फ़र्क पड़ा ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हम इस चीज़ को नॉर्मल लेते हैं, क्योंकि हमारे को अवार्ड देने वाला तो सुप्रीम पावर है और वो हर रोज़ अवार्ड दे रहा है और उसी अवार्ड से हमारी जो आंतरिक शक्तियों का विकास हो रहा है और उन आंतरिक शक्तियों को हम पब्लिक लाइफ में यूज कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
पब्लिक के लिए उसको यूज करके पब्लिक को उसमें शांति, आनंद, प्रेम का जो है वाइब्रेशन दे रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हमारे में तो वो अंदर में जो है, लेकिन दुनिया के हिसाब से चलो उन्होंने सेलेक्ट किया, हमको बुलाया, हम गए, तो उनके सामने तो अच्छा ही कहेंगे, बाकी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म। <laughs> अच्छा, जी।
इन स्थूल बातों से कोई लेना देना नहीं है।
जी, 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 बिल्कुल।
हमने तो उस समय भी जब हमारी पदयात्रा मिली थी तो वहाँ पर भी राष्ट्रपति जी के भवन में गए थे, तो वो हमें कोई इफेक्ट नहीं करता है, क्योंकि हमारी मानसिक स्तर जो है वो इन बातों से निकल चुका है।
हम्म, हम्म। कमाल है। <laughs> तो ये देखा जाए कि जैसे आपने अपने चार विंग बताए थे, media, administration wing, jurist wing और पॉलिटिकल विंग, इसमें मीडिया विंग में आपने कैसे सेवाएं की? मतलब कैसे आपको लगा कि मुझे यहाँ पर जाके अब ये चुनकर ये सेवाएं करनी है?
हमारे यहाँ पर करीब बीस विंग काम करती हैं brahmakumaris में।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसमें एक बार एक हमारी जब ये मीडिया मतलब ये विंग्स का स्टार्टिंग हुआ, तो उस समय हमारे भाई बहन जो थे हर एक स्टेट से, तो उसमें उनका अपना अपना इंटरेस्ट था और हमने कहा कि जो भी आप दायित्व देंगे उसको हम संपादन करेंगे।
हम्म, हम्म। अच्छा।
तो मीडिया विंग का उसी समय जो हेडक्वार्टर से मुझे दायित्व दिया गया, क्योंकि मीडिया विंग को कोई जल्दी से लोग चूज करना नहीं चाहते हैं।
<laughs> जी, जी।
क्यों? क्योंकि मीडिया के लोग जो है उनसे हर एक व्यक्ति को बात समझ में नहीं आती है, उनको कन्विंस करना या उनको अपनी brahmakumaris की थीम को बताना, तो क्योंकि उनके मन, मन में बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, तो वो सहज स्वीकार कर लें, ऐसा थोड़ा सा लोगों के मन में लगता है कि, लेकिन मैंने तो बचपन से ही सीखा है कि जो काम भी मिले उसको स्वीकार करो, उसमें आगे बढ़ो।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
हेडक्वार्टर से ये जब दायित्व मिला मैंने स्वीकार कर लिया।
अच्छा।
और फिर वहाँ पर मीडिया के जो भी मैंने बताया कि उस समय तो सिर्फ कुछ ही लोग थे और वहाँ पर उनकी सेवा शुरू की और उनको हेडक्वार्टर हमारे मीडिया के कार्यक्रम में ले करके आया।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
तो दूसरा है कि, कि वहाँ के जो मीडिया के जो कर्मी हैं उनके अंदर भी हमने ये बात ज्ञान के द्वारा, वाइब्रेशन के द्वारा उनसे अप्रोच करके ये बात उनको हमने बताने की उनको कोशिश की कि आपकी कलम और कैमरा ये दो कार्य करता है, लेकिन इन दोनों को भी एक इंटरनल पावर चाहिए,
अच्छा।
आंतरिक शक्ति चाहिए, तब ये कार्य अच्छा करेगा।
तो ये बात कहाँ मानी कुछ हद तक उनके दिमाग में आई, क्योंकि प्रोफेशनली आपका कलम और कैमरा कार्य कर रहा है, लेकिन ये कलम और कैमरा को सफल बनाने के लिए आपको आंतरिक शक्ति का विकास अपने लेवल पे करना चाहिए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
नहीं तो क्या होगा कि आप ये तो करते जाएंगे लेकिन उसमें क्या लिख रहे हैं और उसको भी थोड़ा सा, क्योंकि आप वो निर्माण करता है कि जिससे पूरा समाज जो है उस पर उस दिशा में चल देता है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
जो उनको आप परोसेंगे उनकी तरफ जो है समाज अग्रसर होगा।
जी, वही।
तो अगर आपने उसको नेगेटिव परोसा तो उसका भी उत्तरदायित्व आपको जाने अनजाने में लेना पड़ेगा।
हम्म। आपको देता है। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसका इफेक्ट कहाँ आएगा? अपने व्यक्तित्व में आएगा और आपके बाल बच्चों में आएगा, आपके परिवार में आएगा। क्योंकि अगर मान लो आपने कलम और कैमरे के द्वारा निगेटिव बातों को उजागर किया तो उसे कितनी आत्माओं का संकल्प नेगेटिव हो जाएगा, उनका व्यवहार नेगेटिव हो जाएगा, तो वो समाज में एक नेगेटिविटी फैलती है और उसका इफेक्ट, उसका जो कर्मों का हिसाब किताब जो है वो आपके जीवन में आएगा।
हम्म। वो भी पड़ता है। मतलब हम जैसा, हाँ।
आप चाहे उसको एक्सेप्ट करो या ना करो, लेकिन इससे कोई छूट नहीं सकता है।
हम्म।
तो ऐसे हमने उनको एक नज़दीक ला करके, क्योंकि इसमें क्या होता है, मीडिया की सेवा में पहले आपको उनको अपने नज़दीक लाना पड़ता है और वो मीडिया के पर्सन आपको पर्सनली बहुत बारीकी से देखते हैं कि आपका व्यक्तित्व कहाँ है, आपका झुकाव किधर है।
अच्छा। अच्छा।
तो इस बात को भी वो नोट करते हैं। तो जब उनको ये लगा कि निस्वार्थ रूप से भाई जो है वो सेवा दे रहा है, उनके मन में अपने प्रति, अपनी पब्लिसिटी के प्रति कोई उसका ध्यान नहीं है, केवल वो ऑर्गेनाइजेशन का ही तरफ उसका झुकाव है, पर्सनल उसको कुछ नहीं चाहिए।
हम्म। ध्यान नहीं है। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये बात भी वो लोग नोट करते हैं। जब उन्होंने इस बात को देखा तो वो मेरे पर्सनल नज़दीक आते गए और फिर बीच बीच में जब उनकी हमारी सिटिंग होती थी, कभी पाँच मिनट, कभी सात मिनट, कभी दस मिनट, तो हम उनको इस बात को फोकस डालते थे कि आप जो कलम और कैमरे का यूज कर रहे हो उसके साथ में अपनी कॉन्शियस को भी यूज करो।
अच्छा।
और कॉन्शियस जो है आपकी अगर आध्यात्मिक होगी तो कलम और कैमरा उसी हिसाब से चलेगा और वो एक सकारात्मक दिशा समाज को दे पाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। चलिए, <laughs> बिल्कुल।
तो उसका जो रिजल्ट आएगा वो आपके अपने व्यक्तित्व में आएगा, अपने परिवार में आएगा और समाज में आएगा।
हम्म। हम्म,
तो उससे क्या हुआ कि हमारे मीडिया के जो भी दिग्गज थे वो हमारे से जुड़ते गए और आज मीडिया की वहाँ पर बहुत अच्छी सेवाएं हैं। उसका हाँ, तो वहाँ के जो भी मुख्य अखबार हैं, चैनल्स हैं, उनके मालिक हैं, उनके एडिटर हैं, वो हमारे माउंट आबू विजिट करके गए हैं और पहले से भी था और आज भी उनका पूरा सहयोग है।
आपने मतलब इस तरह से मीडिया की हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये दूसरा एडमिनिस्ट्रेशन विंग, इसमें आपने कैसे कदम रखा? क्योंकि बहुत अ, महीन बात होती है कि चार चीज़ों में इकट्ठे काम करना और वह भी आध्यात्मिक रहस्यों को बताना, ये फिर कैसे किया आपने?
हमने ये भी समझा कि मीडिया जो है वो लोगों को मैसेज दे सकती है,
ओके।
लेकिन किसी भी कार्य को आगे बढ़ाने के लिए मीडिया के पास वो अथॉरिटी नहीं है।
अच्छा।
तो अथॉरिटी वाले कौन हैं? वो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं।
एडमिनिस्ट्रेशन।
तो अगर एक एडमिनिस्ट्रेटिव के विचार पॉजिटिव हो जाते हैं, क्योंकि मैंने देखा नज़दीक से कि प्रशासक वर्ग जो है उनकी बुद्धि विशाल होती है
हम्म।
और वो विशालता को यूज करते हैं, लेकिन अगर उनका मन में सोच पॉजिटिव होगा तो विशालता को पॉजिटिव रूप में यूज करेंगे। क्योंकि जो फाइल आती है उसके चिंतन करना, उस पर डिसीजन लेना, वो अपना उनका अपना विचार है।
अच्छा।
चाहे तो उसको नेगेटिव करके छोड़ देवे, कोई उनको बोलने वाला नहीं है क्योंकि अथॉरिटी है।
हम्म।
आज कलेक्टर जो है एक डिस्ट्रिक्ट का एक तरह से मालिक है। तो गवर्नमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं, दूसरी जो बातें हैं, उनको इम्प्लीमेंट करने के लिए उनको परमात्मा ने समझो कि कलेक्टर बनाया, उनकी अपनी बुद्धिमत्ता को यूज कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमने देखा कि वो इतना बिजी भी होते हैं, लेकिन उनके मन में भी एक आध्यात्मिकता की पहुंच बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
जब वो बिजी होते हैं तो इजी तरीके से आ नहीं सकते हैं। एक बार हमारा वहाँ पर कमिश्नर थे,
जी।
उनसे हमारा बहुत अच्छा संबंध रहा और जब भी कुछ मौका मिलता था हमारी करीब घंटे आधी घंटा ऐसे विचार विमर्श होता था।
हम्म, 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 हम्म।
तो एक बार उन्होंने एक क्वेश्चन मुझसे किया कि आप ये डिग्निटरीज को क्यों जोड़ना चाहते हैं
अच्छा।
और उनसे आप क्या चाहते हैं? मैंने कहा देखिए वो भी भगवान के बच्चे हैं, परमात्मा के बच्चे हैं, तो उनको भी परमात्मा का मैसेज आध्यात्मिकता की तरफ उनका भी बर्थ राइट है।
हम्म।
और brahmakumaris परमात्मा से जुड़ी हुई, परमात्मा के द्वारा गाइडेड और परमात्मा के द्वारा शक्तियाँ प्राप्त करने वाली संस्था है। तो हम लोग अगर उन आत्माओं को वंचित कर देंगे तो कौन उनकी आशा को पूरा करेगा?
हम्म।
इसलिए लेकिन हमने उनको ये भी स्पष्ट किया कि हम उनको इसलिए बुलाते हैं जिससे कि उनको मन में कुछ आध्यात्मिकता की बातें आए, और वो बुलाने का जो हमारा तरीका होता है वो एज ए गेस्ट।
आई।
ऐसे ही हम मान लो हम आप अभी आप कमिश्नर हैं, मैंने उनको बहुत स्पष्ट शब्दों में बताया कि मैं एक हमारा लीफलेट आपको छोड़ जाऊं, क्या उस प्रोग्राम में आप आ सकते हैं?
हम्म।
क्यों आपको लगेगा मेरे कोई रिस्पेक्ट नहीं है, ऐसे ही चलते फिरते आदमी को जैसे दे दिया।
हाँ, फिर ऐसे दे दिया मुझे, बिल्कुल।
तो इसलिए हम एक प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करके उसमें उनको चीफ गेस्ट या गेस्ट ऑफ ऑनर के तरीके से बुलाते हैं, तो वो आएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
जब आते हैं तो प्रोग्राम हमारा दो घंटा चलता है, डेढ़ घंटा चलता है, ढाई घंटा चलता है, उसमें उन्होंने दस मिनट बोला है, पंद्रह मिनट बोला, बाकी टाइम तो सुना ना। जब उन्होंने सुना तो कुछ तो उनके दिमाग में जाएगा ना।
दिमाग में बिल्कुल, ज़रूर ज़रूर।
और फिर ऐसे बीच बीच में जब उनको हम कांटेक्ट में लाएंगे तो उनको योग के बारे में थोड़ा बताएंगे, आध्यात्मिकता के बारे में बताएंगे, आध्यात्मिक शक्तियों को पहचानने के लिए उनको रिक्वेस्ट करेंगे, तो उनको भी तो चाहिए ना।
हम्म।
जिस प्रकार से शरीर को भोजन सबको चाहिए, वैसे ही आत्मा का भोजन भी उन आत्मा को चाहिए ना। तो ये दृष्टिकोण रख करके हमने उस उन आत्माओं के नज़दीक गए और हमें अच्छा रिस्पॉन्स मिला, क्योंकि एक समझाने का भी परमात्मा की समझो कि एक दृष्टि को हो या हमारे ऊपर कृपा को हो कि हम जो व्यक्ति जैसा होता है उसको उसी तरीके से उसी तरीके से उस आत्मा से बात करते हैं।
कृपा करो, तरीके से ढालना पड़ता है, बिल्कुल।
और वो भी देखते हैं कि ये हमारे व्यक्ति जो है कोई अपना कोई पर्सनल स्वार्थ से तो नहीं आ रहा है, क्योंकि मेरे सामने ऐसी ही बातें आई जब मेरा संपर्क बढ़ता गया तो किसी ने मुझे, भाई ने कहा, किसी बहन ने कहा कि हमारा एक काम करवा दो। मैंने उनको स्पष्ट मना किया कि मैं उनसे जो संपर्क बना रखा हूँ वो किसी पर्सनल व्यक्ति के काम के लिए नहीं। मैंने सीधा श्लोक उनको डिनाई किया।
हम्म।
मेरा उनसे संपर्क केवल आध्यात्मिकता के लिए है, brahmakumaris सेवा के लिए है, मेरा लौकिक दुनिया के कार्य के लिए नहीं है।
कोई मतलब ही नहीं, बिल्कुल।
तो ये हमारे को वो लोग स्टडी करते हैं कि एक वर्ष से दो वर्ष से हमारे सामने आ रहा है भाई, बात कर रहा है, लेकिन कभी किसी का लिए आपने रिक्वेस्ट नहीं किया, तो उस बात को भी वो फील करते हैं, उसको रिकॉग्नाइज करते हैं, तो उनके मन में लगता है कि हाँ हकीकत में है।
हम्म हम्म।
एक बार हमारे वहाँ पुलिस के डीजी थे, डायरेक्टर जनरल पुलिस, तो उनको हम निमंत्रण देने के लिए गए कि आप हमारे इस कार्यक्रम में आइएगा।
जी।
उन्होंने कहा ठीक है हम आएंगे, मेरे को दो तीन प्रश्न पूछने हैं। मैंने कहा पूछिए।
<laughs> जी।
तो उन्होंने कहा कि brahmakumaris में और दूसरी संस्था में क्या डिफरेंस है? मैंने कहा बहुत अच्छा आपने प्रश्न पूछा। तो मैंने कहा भाई आप इस ऑफिस में बैठे हैं, आपका समय दस मिनट ले सकता हूँ तो मैं बात करूँ, अगर आप बिजी हो दूसरे फाइलों के काम करना है तो हम बाद में मिलेंगे। बोला नहीं नहीं अभी आज मुझे बताइए।
बिल्कुल।
मैंने कहा देखिए brahmakumaris वो संस्था है जहाँ पर कि जाति धर्म वर्ण का कोई भेदभाव नहीं है।
हम्म।
हम किसी का टाइटल भी नहीं पूछते हैं, केवल एक रिकॉग्नाइज करने के लिए बहन है तो बहन का नाम, भाई है तो भाई का नाम। दुनिया में पहले पहले उसको टाइटल से बात करते हैं, मिश्रा जी तो मिश्रा जी बोलेंगे, पटनायक जी तो पटनायक जी बोलेंगे।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन यहाँ पर वो किसी भी व्यक्ति का हम टाइटल पूछते भी नहीं। तो यहाँ एक वो प्लेटफार्म है जहाँ पर कि सभी मज़हब के लोग, सभी धर्म के लोग, सभी जाति के लोग, वो पढ़ा लिखा है या नहीं है उससे भी हमें कोई ताल्लुकात नहीं, लेकिन कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन या कोई भी ऐसा हो आप मुझे बताइए, सिर्फ brahmakumaris है।
हम्म।
तो उसको बड़ी संतुष्टता हुई। दूसरी बात है कि हम लोग जो भी कार्यक्रम करते हैं उसमें एक्यूरेसी रखते हैं।
जी।
आप टाइम पर नहीं आएंगे तो हम आपको फ़ोन करेंगे, बुलाएंगे। आपने कहा कि मैं आ रहा हूँ दस मिनट, तो हम दस ही मिनट वेट करेंगे, फिर आपके लिए हम टाइम वेस्ट नहीं करते। क्यों?
हम्म।
हम उस परमात्मा को वैल्यू ज़्यादा देते हैं। ठीक है, आपका अपना कुछ ड्यूटी हुआ, आपको सेवा में बिजी नहीं आ पाए, लेकिन हम अपना कार्यक्रम शुरू कर देते हैं। हम किसी की व्यक्ति विशेष के पीछे अपना समय नहीं गंवाते हैं। ये brahmakumaris में ही आप देखेंगे, दूसरी संस्था में नहीं है, क्योंकि उनको कुछ लेने की भावना होती है।
हम्म।
तीसरी बात, brahmakumaris जो है वो आज तक वो देने को ही चाहता है। हम भी आपके पास आ रहे हैं तो आप, आपको हम कुछ देना चाहते हैं, हम आपसे कोई नौकरी या कोई फेवर लेना नहीं चाहते हैं, इसलिए हम आपके पास नहीं आते हैं।
हम्म।
तो brahmakumaris जी एक ऐसा संस्था है जो देना ही चाहती है और देने के लिए ही लोगों के पास जुड़ती है और जाती है। तो वो हमारे से जुड़े।
बिल्कुल।
मैंने कहा देखिए एक आपको कंक्रीट उदाहरण दूं, तो बोला बोलिए। मैंने कहा हो सकता है आपको थोड़ा सा अच्छा ना लगे, मैं मुझे पता है कि आपके मिसेस बहुत पूजा पाठ करती हैं और आप जिस पोस्ट पे बैठे हैं आपके लिए सभी धर्म सभी मजहब एक है, क्योंकि आप उस पोस्ट पे बैठे हैं आपके लिए सब भावना एक है।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन और ये हमारा भारत का नियम भी है कि कोई किसी भी मजहब को मानता हो लेकिन सबके लिए एक ही हमारा होगा।
एक ही।
लेकिन आपके घर में आपकी मिसेस बहुत पूजा करती हैं, घंटा डेढ़ घंटा, लेकिन अगर उनको पता चल जाए और दूसरे धर्म का दूसरे मजहब का उनके पूजा रूम में जाए, she will allow?
तो चुप हो गए। तो मैंने कहा ये brahmakumaris संस्था है जहाँ पर कि हम एक साथ में बैठ के योग करते हैं, एक ही साथ में हम भोजन करते हैं, हमें ये भी पता नहीं है कि किस मज़हब का कौन क्या है।
बिल्कुल। हम्म। क्या बात है।
तो ऐसा उन लोगों के साथ में जब हम संपर्क में आते हैं तो उनके मन में जो विचार छुपे रहते हैं, जो प्रकट नहीं करना चाहते हैं, तो उनका हम पहले से ही सॉल्यूशन दे देते हैं।
हम्म।
तो उनको लगता है brahmakumaris संस्था एक बहुत प्योर संस्था है, बहुत हाई लेवल की संस्था है।
बिल्कुल।
तो वो भी अपने आप को इससे जुड़ने के लिए अपने आप को गर्व गौरवान्वित महसूस करते हैं। तो ऐसे विचारों को आगे बढ़ाते हुए हम प्रशासनिक सेवा में आगे बढ़े और आज बहुत अच्छा सफलता हमें मिल रही है।
बिल्कुल। बहुत आपकी बातें सुन के हमें भी ऐसा लगता है कि हमें भी अपना जीवन ऐसे ही बढ़ाना चाहिए। अगली कड़ी में हम फिर से आपसे कुछ चर्चा करेंगे और कुछ और महीन बात जानने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
ओम शांति, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति। मित्रों, आज हमने जाना कि परमात्मा को हम कैसे याद करें, कैसे हम दूसरों को परमात्मा का परिचय दें, परमात्मा को हर समय अपने साथ रखें, कुछ पल के लिए भी अपना समय बर्बाद ना करें। अगली कड़ी में फिर से हम बात करेंगे कुछ ऐसी ही बातों के लिए। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।